मुझे पता है कि आप अपने एप्लीकेशन को बिल्ड करते वक्त काफ़ी सारे कोड चेंजेस के कारण आपकी जो साइट है बार बार रीलोड हो जाती है। एंड then main problem क्या होती है, आपकी जो डेटा है वो मिस हो जाती है एंड then आपको अगेन अपनी डेटा को जनरेट करना पड़ता है। इसलिए मैं एक सोल्यूशन जो हमारे ब्राउजर ने खुद हमें प्रोवाइड किया, क्या है, स्टोरेज के लिए हमें यूज़ करना है उनका provided tool that is local storage and session storage. तो मैं आपको डिफरेंस सब कुछ बताऊंगा कि लोकल स्टोरेज क्या है एंड Session Storage क्या है, इन डेप्थ हम बातें करेंगे उनके बीच में एंड then differences भी पता करेंगे। ऑल्सो हम यहाँ पे हमारा जो जीरा एप्लीकेशन का प्रोजेक्ट हमने बनाया था उसके अंदर भी हमने लोकल स्टोरेज का यूज केस किया था, तो सेम यूज केस हम अगेन लेंगे एंड then उसके ऊपर सारी की सारी डिस्कस करेंगे। एंड then मैं यहाँ पे क्या चाहता हूँ कि आप इस कोड पार्ट को अब्स्ट्रक्शन मान के चलिए, जो टिकट्स आ रही है, जो भी मेरे पास डेटा आएगा उसको अब्स्ट्रक्शन मान लीजिए कि यार मेरे पास डेटा आ जाएगा, मुझे ये नहीं पता कैसे और क्यों आएगा लेकिन आ जाएगा, मुझे बस उस डेटा को लेकर स्टोर करना है कहीं पे एंड then मेरी साइट को रीलोड होते वक्त या फिर नेक्स्ट टाइम जब भी मैं अपने पेज को विजिट करूँ मुझे उस डेटा को वहां से लेके यहाँ पे जनरेट करना है। बस सिंपल सा इतना सा मेरा काम है, क्योंकि मुझे पढ़ना है लोकल स्टोरेज, ना कि कोड की फ्लो को जानना है, राइट। तो मैं चाहता हूं आप अब्स्ट्रैक्शन में लेके चलिए इस कोड फ्लो को और आराम से हमारा ये स्टोरेज वाला पार्ट कवर हो जाएगा, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लिया, अभी देखते हैं कि Web Storage API है क्या चीज़, देखते हैं कि ये असल में है क्या, थोड़ा बहुत उनके बारे में जान लेते हैं एक आइडियोलॉजी के लिए। तो फिर यहाँ पे मैं लिखता हूँ Web Storage API, Web Storage API। तो ये क्या है, तो बेसिकली हमारे ब्राउज़र का दिया गया है, provided by browser, fine. And then ये क्या है, Web Storage API basically a set of mechanisms है, अ सेट ऑफ मैकेनिज्म्स है हमें स्टोरेज प्रोवाइड करने के लिए, हमें स्टोरेज प्रोवाइड करने के लिए। और वो स्टोरेज किस फॉर्म में, वो स्टोरेज आप फिल करोगे की वैल्यू फॉर्म्स में, आप फिल करोगे की वैल्यू। जैसे कि आप जानते हो, फॉर एन एग्जांपल आपको पता होगा JavaScript का ऑब्जेक्ट, JavaScript का ऑब्जेक्ट कैसा होता है, की वैल्यू फॉर्म में रहता है। आपके पास ऑब्जेक्ट है, आप यहाँ पे की डालते हो ऑपोजिट में वैल्यू, यहाँ पे की डालोगे ऑपोजिट में वैल्यू, तो एग्जांपल के लिए वैसे मान सकते हो, फाइन। तो अभी हम वेब स्टोरेज जो एपीआई है वो एक ओवरऑल टर्म हो गई, उनमें से हम कौन सा यूज़ करने वाले हैं। तो जनरली हमारे ब्राउज़र के लिए क्या होता है, एक, एक डेटाबेस जो होता है दो पार्ट्स होते हैं। मैं दो चीज़ों को क्लासीफाई करना चाहूँगा। एक हो गया हमारे वेब स्टोरेज के अंदर, उस एपीआई के अंदर है, एक है हमारा लोकल स्टोरेज, एक है हमारा local storage and second one is going to be my session storage, second one is going to be my session storage. तो इन दोनों के बीच में डिफरेंसेस क्या है, बात करते हैं डिफरेंसेस के। तो Session Storage पहले कहते हैं। तो Session Storage क्या है कि जब भी आप अपनी डेटा को इधर स्टोर कर सकते हो, राइट, लेकिन इसकी एक्सपायरी क्या है। अगर आप अपनी डेटा कुछ भी की वैल्यू पेयर में यहाँ पे स्टोर करते हो तो ये स्पेलिंग हो गई गलत, कर देते हैं इसे चेंज। तो एक्सपायरी क्या है, अगर आप अपनी डेटा को स्टोर करते हो Session Storage में तो वो सिर्फ उस पर्टिकुलर सेशन के लिए अवेलेबल होता है। That is कि अगर आप अपने ब्राउज़र को ब्राउज़र को क्लोज कर दोगे तो आपकी डेटा क्लियर हो जाएगी, या फिर अपने रीलोड को, अपने ब्राउज़र को रीलोड कर दोगे, साइट को जो टैब को रीलोड करोगे तब भी आपकी डेटा क्लियर हो जाएगी। तो सेशन से, सेशन जो कीवर्ड है उस नेम से हमें क्लैरिफाई होता है कि वो सिर्फ एक पर्टिकुलर सेशन, दो एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट के लिए ही अवेलेबल होता है। वेरस और फिर ये जो Session Storage है, ये डेटाबेस की स्टोरेज भी थोड़ी कम होती है, स्टोरेज थोड़ी कम होती है compare to local storage. When I come to local storage, great, तो ये हो गई हमारी बात Session Storage के ऊपर। नेक्स्ट हम आते हैं लोकल स्टोरेज में। लोकल स्टोरेज का क्या है कि इसकी एक्सपायरी नहीं है, इसकी जो डेटा है, आप जो डेटा स्टोर करोगे उसकी कोई एक्सपायरी नहीं है। मतलब अगर आप रीलोड करोगे या फिर ब्राउजर को क्लोज भी कर दोगे फिर भी आपका डेटा परसिस्ट करेगा अपने वेब के अंदर। तो आप जब भी आप दोबारा अपने ब्राउजर को खोलोगे तो आप उन डेटा को वापस से एक्सेस करके अपने जो मैनिपुलेशंस कुछ परफॉर्म करना चाहते हो, जो भी ऑपरेशंस करना चाहते हो, आप परफॉर्म कर सकते हो। एंड फिर नेक्स्ट पोर्शन आता है डेटा स्टोरेज। तो डेटा स्टोर स्टोरेज का लिमिट क्या है, डेटा स्टोरेज का लिमिट क्या है, तो जनरली मोस्ट ब्राउजर्स में, मोस्ट ब्राउजर्स में हमारा local storage and session storage का कितना ऑलमोस्ट फाइव एम बी रहेगा, ऑलमोस्ट फाइव एम बी रहेगा। ये कुछ ब्राउजर्स में वेरी कर सकता है, लेकिन ऑलमोस्ट एवरी ब्राउजर्स में local storage session storage five M B का स्टोरेज प्रोवाइड करता है। ग्रेट। फिर बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमने क्या कहा था कि इनमें जो वैल्यूज आएगी, जो भी हम स्टोर करेंगे वो रहेगी की वैल्यू फॉर्म में, ये रहेगी की वैल्यू की पेयर में। और ये की वैल्यू पेयर जो रहेगी ना, इनको रहना पड़ेगा स्ट्रिंग फॉर्म में, इनको रहना पड़ेगा सिर्फ और सिर्फ स्ट्रिंग फॉर्म में ये एक्सेप्ट करता है। That is कि आपकी की एंड then value दोनों स्ट्रिंग होनी चाहिए। अगर आप पास करना चाहते हो, अगर आप पास करना चाहते हो अपनी वैल्यू को कोई ऑब्जेक्ट, जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि मैंने एक आ, एक ऑब्जेक्ट पास किया हुआ था, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उस चीज़ को आपको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना पड़ेगा। JavaScript की जो ऑब्जेक्ट है या फिर एरे भी ले लीजिए, तो उसको आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा in the form of a string, क्योंकि लोकल स्टोरेज, क्योंकि ब्राउजर की जो वेब एपीआई है ये सिर्फ एक्सेप्ट करेगी आपकी स्ट्रिंग में। तो आप क्या कर सकते हो, इसके लिए आप यूज़ कर सकते हो for objects, for objects, for objects के लिए आप यूज सकते हो, यूज कर सकते हो JSON dot stringify. JSON dot stringify है, पहले बात करते हैं जेसन क्या है, पहले बात करते हैं जेसन क्या है। JSON basically stands for, JSON stands for JavaScript की ऑब्जेक्ट नोटेशन, JavaScript की ऑब्जेक्ट नोटेशन।
तो ये स्टैंडर्ड एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, एक स्टैंडर्ड सिंटैक्स जो कि एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट है अपने डेटा को रिप्रेजेंट करने के लिए, अपनी डेटा को रिप्रेजेंट, डेटा रिप्रेजेंटेशन के लिए। और फिर ये काफ़ी लाइट वेट भी है, जैसे कि लाइट वेट एज इन कि इसका ये लाइट वेट है जिसके कारण आप अगर क्लाइंट सर्वर से सर्वर के साथ कुछ कांटेक्ट कर रहे हो, राइट, आप सर्वर से रिक्वेस्ट या फिर रिस्पॉन्स कुछ भी करते हो तो आपका server basically maximum web applications आपकी जो डेटा ट्रांसमिट होगी, जो आपकी डेटा ट्रांसमिट होगी वो जेसॉन के फॉर्म में ही, मैक्स टू मैक्स जेसॉन के फॉर्म में ही होती है, क्योंकि ये लाइट वेट माना जाता है। और फिर इसकी रिप्रेजेंटेशन भी काफ़ी अच्छी है, इसकी रिप्रेजेंटेशन भी काफ़ी अच्छी है कि यूज़र यूज़र समझ पाए इस फॉर्म में है। बेसिकली ये सिंटैक्स जो JavaScript ऑब्जेक्ट नोटेशन है, यहाँ पे JavaScript टर्म से क्लियर है कि इसमें भी कुछ JavaScript के जो ऑब्जेक्ट हैं उनकी तरह ही रिप्रेजेंटेशन होगी। जैसे कि JavaScript की ऑब्जेक्ट आपको पता है की वैल्यू फॉर्म में रहती है, वैसे ही इधर भी कुछ की होगी जो कि स्ट्रिंग में रहेगी, जो कि इसमें ये मैंडेटरी है कि आपकी कोट्स और फिर दोनों और फिर वैल्यू भी इधर भी यहाँ पे जैसे कि मान लेते हैं एक ऑब्जेक्ट टाइप है, राइट। आपको मैं इसको इंप्लीमेंट एक छोटा सा झलक दिखाऊंगा जेसॉन ऑब्जेक्ट कैसा दिखता है। तो यहाँ पे आप अपनी की को सिर्फ डबल कोट्स में लिख सकते हो, अपनी की या फिर कोई और कोई और फिर वैल्यू में जो स्ट्रिंग होगी आप उसे सिर्फ डबल कोट्स में लिख सकते हो। जेसॉन आपको सिंगल कोट्स की प्रोविजन नहीं करता, वेरस JavaScript में आप सिंगल कोट्स यूज कर सकते हो, लेकिन ये अलग है, जेसॉन एक अलग चीज़ है JavaScript से। JavaScript का ऑब्जेक्ट नोटेशन मतलब सिमिलर, एक सिमिलर थिंग है, सिमिलर टू जेएस का ऑब्जेक्ट सिंटैक्स है बस, और कुछ नहीं। ऑब्जेक्ट का सिंटैक्स है, एक इजी रिप्रेजेंटेशन फॉर्म में, डेटा समझने की रिप्रेजेंटेशन फॉर्म है जो कि काफ़ी लाइट वेट है। डेटा को ट्रांसफर करने के लिए यूज केस इसका काफ़ी अच्छे से, अच्छे तरीके से होता है। तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे अगर आऊँ तो यहाँ पे आप जैसे कि मैंने बात कही थी अपनी वैल्यू, जैसे कि कोई JavaScript ऑब्जेक्ट या फिर एरे है, उसको आपको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करने के लिए आप जेसॉन डॉट स्ट्रिंगिफाई मेथड का यूज़ कर सकते हो। सिमिलरली अगर आप चाहते हो कि किसी पॉइंट पे आप अपने स्टोरेज से दोबारा रिट्रीव करोगे तब वो तो स्ट्रिंग फॉर्म में रहेगा, तब आप चाहते हो कि उसको वापस से पास करो, तो उसके लिए क्या है, उसके लिए भी जेसॉन ने प्रोवाइड किया है एक, एक, एक मेथड जिसका नाम है पार्स, जो कि आपकी जो स्ट्रिंग फॉर्म में जो ऑब्जेक्ट रही होगी उसको ये पास कर देगा। दैट इज आप इसे ओवरव्यू कैसे समझ सकते हो कि आपने कुछ अपनी पासवर्ड को, मतलब अपने कुछ डेटा को एनकोड कर दिया, ठीक है, कुछ पासवर्ड जैसी चीज़ से एनकोड कर दिया, उसके बाद आप पार्स यूज करके उस चीज़ को डिकोड कर दिया। ये एक, एक सिंपल सी टर्म जैसे मैं डिफाइन करता हूँ कि आप इसे इस तरह से समझ सकते हो, राइट, फाइन। तो ये हमने बात कर दी जेसॉन के ऊपर, और फिर हमने बात कर दी कैसे स्ट्रिंग से कन्वर्ट करेंगे। अभी हम देखते हैं अपनी लोकल स्टोरेज के ऊपर। पहले मैं आपको यहाँ पे जेसॉन की एक बॉडी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जेसॉन मैंने टाइप किया और फिर यहाँ पे अगर मैं देखता हूँ तो अगर आया यहाँ पे जेसन डॉट ऑर्ग में एंड then तो ये नहीं है, आपको जेसन की एक बॉडी दिखाते हैं। हम्म, यहाँ पे आया इंट्रोडक्शन पे, तो आप देख सकते हो ये है मेरी जेसन की रिप्रेजेंटेशन की फॉर्म। यहाँ से लेके ये मेरी ऑब्जेक्ट जैसी लगती है, JavaScript ऑब्जेक्ट नोटेशन है जो कि डबल कोट्स में ही आपकी वैल्यू लेगी। अगर इसका सिंटैक्स कुछ मिल जाए तो यहाँ पे आता हूँ मैं अपने बाहर और फिर वर्किंग विथ जेसन इसमें देखते हैं, इसमें तो होगा। नीचे आया मैं तो आप देख सकते हो एक ऑब्जेक्ट फॉर्म की नोटेशन में जो कि बिल्कुल JavaScript का ऑब्जेक्ट जैसा ही दिखता है। बस एक सिमिलर थिंग है जो कि डबल कोट्स में है, आपकी स्ट्रिंग की वैल्यू है। आप सिमिलरली ऐसे एरे एरे भी आप पास कर सकते हो जिसके अंदर भी कुछ और ऑब्जेक्ट्स भी हो सकते हैं, उसके अंदर कुछ और भी ऑब्जेक्ट्स हो सकते हैं। फाइन, तो ये हमने बात कर दी, देख लिया कि जेसन आखिर at the end of the day दिखता कैसा है। ओके, तो अभी हम बात करते हैं लोकल स्टोरेज की। तो लोकल स्टोरेज हम यूज़ कैसे करें? लोकल स्टोरेज को यूज़ करने के लिए देखते हैं कि क्या-क्या मेथड्स प्रोवाइड किया गया है। तो यहाँ पे आता हूँ विंडो के, तो एक और बात, एक और बात, आपको लोकल स्टोरेज का एक्सेस कैसे मिलेगा? आप लोकल स्टोरेज का एक्सेस ले सकते हो थ्रू ब्राउज़र। थ्रू ब्राउज़र जैसे कि ब्राउज़र ने आपको प्रोवाइड किया है, ब्राउज़र ने आपके एप्लीकेशन को प्रोवाइड किया है विंडो का एक इंटरफेस, राइट, विंडो का एक ऑब्जेक्ट। आप क्या कर सकते हो, उस ऑब्जेक्ट के थ्रू आपके पास ग्लोबली अवेलेबल रहेगा, ग्लोबली अवेलेबल रहेगा आपका लोकल स्टोरेज। आपकी लोकल स्टोरेज ग्लोबली अवेलेबल रहेगी थ्रू विंडो की ऑब्जेक्ट के थ्रू, राइट। तो यहाँ पे अगर मैं देखता हूँ तो यहाँ पे आपका लिखा गया है window dot local storage, right. तो यहाँ पे आता हूँ मैं, तो इसको आपके पास कुछ मेथड्स है जैसे कि सेट आइटम, मतलब आप अपने डेटा को स्टोर करने के लिए आप सेट आइटम यूज़ करिए और फिर कुछ डेटा को रिट्रीव करने के लिए गेट आइटम का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे ये हो गई मेरी की सेट आइटम है और ये हो गई मेरी वैल्यू। एंड then नीचे है रिमूव आइटम कि आप अगर चाहते हो उस की को रिमूव कर दो और फिर आप अपने लोकल स्टोरेज के जितने भी आपने की सेट किए होंगे उनको एक साथ क्लियर भी कर सकते हो। फाइन, तो ये हमने देख ली कुछ कुछ मैं पुश कर रहे हैं, राइट। तो क्या करते हैं, हम डालते हैं लोकल स्टोरेज हमारे पास ग्लोबली अवेलेबल रहेगा। तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली सेट आइटम को यूज़ करते हुए मैं क्या रखूँगा, अपने की का नाम रख लूँगा जीरा की टिकट्स, जीरा की टिकट्स। तो ये हो गई मेरी नेमिंग जीरा की टिकट्स। एंड then next क्या होगी मेरी वैल्यू, वैल्यू क्या होगी, उसको वैल्यू डालना पड़ेगा मुझे टिकट्स का एरे, टिकट्स का एरे। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया था ये एक एरे ऑफ ऑब्जेक्ट्स है, आपको स्ट्रिंग फॉर्म में ही पास करना पड़ेगा अपना डेटा। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ अपनी JSON dot stringify, JSON dot stringify करूँगा तो ये जगह मेरी एक स्ट्रिंग फॉर्म में कन्वर्ट होके अपनी जगह पे लोकल स्टोरेज में जीरा टिकट्स के जगह पे ये जगह ये वहाँ पे फिट हो जाएगी, मतलब ये डेटा वहाँ पे स्टोर हो जाएगी। तो चलता हूँ अपने लाइव सर्वर पे और फिर राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट पे आता हूँ एंड then इसको हाफ स्क्रीन करके अपनी इंस्पेक्ट में एप्लीकेशन में आता हूँ और फिर इधर लाता हूँ अपनी एप्लीकेशन। एप्लीकेशन में जाओगे तो यहाँ पे आपके पास लोकल स्टोरेज है जो कि आपकी करंट की लोकेशन बता रही है। आप यहाँ पे कोई अपनी टिकट क्रिएट कर दीजिए, पिंक कलर क्लिक करिए और फिर शिफ्ट कर दीजिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे पास है की में जीरा की टिकट्स एंड then value में आ गई मेरी, मेरी जो टिकट की ऑब्जेक्ट है। फाइन, तो ऐसे करके आप अपनी वैल्यू को ऐड कर दो। मतलब लेकिन हमने क्या किया, हमने सिर्फ सेट किया, हमने एक बार क्रिएट किया, सेट कर दिया। लेकिन आप अगर अपने ब्राउज़र को क्लोज कर दोगे, क्लोज कर दोगे तो ये जो सारा कोड है ये तो फ्रॉम द फर्स्ट चलेगा, लेकिन आपके पास अपनी लोकल स्टोरेज में डेटा स्टोर्ड है। लेके आता हूँ अपने वन नोट पे, अपने नोटबुक में आता हूँ। आपके पास अपनी लोकल स्टोरेज जो है, लोकल स्टोरेज में अपनी डेटा है stored. You have your data stored in your local storage and here is your browser. You have closed your tab, you have closed your tab, you have your data as well. That's no wrong, that's nothing wrong in that. पर अगर आप दोबारा खोलते हो अपने टैब को, आप दोबारा उस साइट को खोलते हो तो आपका कोड फर्स्ट से चलेगा। तो आपको क्या होगा, आपकी स्क्रीन जो है वो एम्प्टी ही रहेगी, आपकी स्क्रीन जो है वो एम्प्टी ही रहेगी। आपके पास डेटा होते हुए भी आपको कुछ भी यहाँ पे डिस्प्ले नहीं होगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले चेक करना पड़ेगा कि यार मेरे लोकल स्टोरेज में कुछ डेटा है तो उस डेटा को पहले डिस्प्ले करा दो। स्टोर किस लिए किया, ताकि उस डेटा को यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो मैं क्या करूँगा, इस जगह पे स्टार्टिंग पे गेट आइटम कर दूंगा, अपने डेटा को गेट करके अगर डेटा है तो उस जगह पे टिकट्स डिस्प्ले करा दो, राइट। तो यही तो हमारा काम था, स्टोरेज हम इसीलिए करते हैं। यहाँ पे आता हूँ अपने टॉप पे एंड then इस जगह पे मैं कर, चेक करता हूँ, इफ फर्स्ट पे ही चेक करता हूँ कि इफ मेरी लोकल स्टोरेज, लोकल स्टोरेज जो है उसकी डॉट गेट आइटम करके उसके अंदर क्या है मेरी जीरा की टिकट्स। अगर है मेरी जीरा की टिकट्स तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे अगर मेरी जीरा की टिकट्स है तो मुझे कुछ यहाँ पे काम करना पड़ेगा, जैसे कि I need to add my data, retrieve and display tickets, retrieve and display tickets, fine. Retrieve कर दिया और फिर डिस्प्ले भी कर दिया।
और तो यहाँ पे अगर टिकट्स नहीं है तो क्या होगा, ये कंडीशन तो फेल हो जाएगी, ऑटोमेटिकली नीचे चला जाएगा, वही तो हमें चाहिए, वो तो सही है। तो यहाँ पे आता हूँ, अपनी एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी है। तो फिर जब भी अगर मुझे मिल जाता है तो मैं क्या करूँगा, ये जो टिकट्स आ रहे हैं, ये जो टिकट्स आ रहे हैं इसके अंदर मैं डायरेक्टली सेट कर दूंगा, किसको, लोकल स्टोरेज से गेट कर दूंगा। लोकल स्टोरेज को अपने डेटा जो है सेम डेटा है जो कि एरे ऑफ ऑब्जेक्ट्स ही है, तो गेट आइटम करके यहाँ पे लिख दूंगा हमारी जीरा की टिकट्स, यहाँ पे आ जाएगी मेरी जीरा की टिकट्स। एक गलती हम कर रहे हैं कि हमने इसको, हमें जो डेटा मिलेगा वो रहेगा स्ट्रिंग फॉर्म में, हमने सभी जगह जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई किया है। तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, JSON dot parse, JSON dot parse करेंगे एंड then इस डेटा को टिकट्स की एरे में स्टोर कर देंगे। तो अब जो टिकट्स एरे रहेगा वो यहाँ पे खाली नहीं रहेगा, यहाँ पे इसके अंदर डेटा रहेगा। यहाँ पे अगर लोकल स्टोरेज में एग्जिस्ट करता है तो I hope कि आपको एक अच्छी सही इन्फॉर्मेशन मिल गई हमारे स्टोरेज के अराउंड, that is हमारे ब्राउजर का स्टोरेज के अराउंड। तो आप भी इसको इंप्लीमेंट करके देख सकते हैं अपने एंड से, कुछ नॉर्मल सा डेटा भी आप डाल के अपने एंड से टेस्ट करके इनकी फंक्शनलिटीज अंदर इनकी पावर्स को आप टेस्ट कर सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.